मोधी सरकार ने संसत के नए भवन में एर्थिहासिक महिला आरक्षन विद्यक को पेश कर दिया जिस पर सदन में चर्चा जारी है एक ओर जहां हर सियासी दल इस बिल के समर्थन में है तो दूसरी ओर चुनाव से पहले बिल लाने पर सरकार की मनशा पर सवाल भी खड़े किये जा रही है यानि महिला आरक्षन विल को लेकर सियासत तेज हो गई है सबसे दिल्चस्प बात नजर आ रही है कि इस मुद्दे को लेकर समाजवादी पाटी और बहुचन समाज पाटी के एक बार फिर से सुर्व से सुर्व मिलते नजर आ रही है दोनों पाटीों ने इस बिल का समर्थन करने का अईलाद तो किया है लेकिन इसके साथ ही OBC महिलाओं और STSC के लिए भी आरक्षन की मांग की गई है सबसे पहले ये सुन लेते हैं कि महिला आरक्षन बिल को लेकर मावती ने क्या कुछ कहा इस महिलाओं को जो भी आरक्षन दिया जाता है तो उसमें से SC, ST, OBC वर्गों की महलाओं का अरक्षन का कोटा अलग से सुनिशित किया जाना चाहिए और जदी ऐसा नहीं किया जाता है और ये बिल वर्तमान इस्तिती में ऐसे ही पास कर दिया जाता है तो फिर हमारी पार्टी ये मान कर चलेगी कि इस मामले में भी बीजेपी वे कांग्रेस पार्टी ये कंपनी के लोगों की जातिवादी मान सिक्ता अभी तक भी नहीं बदली है और ये पार्टी ये वर्गों को अभी भी पिछड़े हुए बनाए रखना चाहती है आपने सुना मायवती ने क्या कुछ कहा बस्पा सुप्रिमों ने बिल का सपर्थन तो किया साथी महिला अरक्षिन बिल को लेकर बड़ी मांग की है मायवती ने कहा कि SCST और OBC वर्गों की महिलाओं का फोटा अलग से सुरक्षित करना चाहिए क्योंकि अगर ऐसा नहीं हुआ तो इन वर्गों के साथ ना इनसाफी होगी वहीं दूसरी ओर सपा सुप्रिमों अखिलेश रादव में भी मायवती की तरह ही पिछडे दलित अल्फ संख्यक आदिवासी यानि की PDA को बिल में एहमियत देरी की बात नहीं है सोशल मेडिया साइट एक्सपर अखिलेश ने लिखा कि महिला आरक्षन लैंगिक न्याय और सामाचिक न्याय का संतुलन होना चाहिए इसमें पिछडे दलित अल्फ संख्यक आदिवासी की महिलाओं का आरक्षन निर्शित प्रतिशत ग्रूप में स्पष्ट होना चाहिए यानि महिला आरक्षन को लेकर सपा बसपा OVC महिलाओं को भी रेजर्वेशन दिये जाने के मुद्धे पर एक साह दिखाई दे रही है हाला कि बसपा ने मुसलिम महिलाओं के लिए आरक्षन की बात नहीं की है इधर सपा OBC के साथ मुस्लिम महिलाओं को भी आरक्षन दिये जाने की मान करनी है गौरतलब है कि अगले साल लोगसभा और पांच राजियों में चुनाव होने वाले हैं ऐसे में महिला आरक्षन का ये मुद्दा बसपा और सपा की चुनावी रणीती को एक मच पर लाकर खड़ा कर सकता है वैसे तो मायवती ने साफ कर दिया है कि बसपा ना NDA के साथ आगामी चुनाव लड़ने वाली है ना विपक्षी गडबंधन के साथ लेकिन राजनीती में कुछ भी संभब है ऐसे में इस बात की हवा फिस्टल जूरों पर है कि महिला आरक्षन बिल को लेकर उठे सवाल मायवती और सपा के बीच की गूरियों को कम कर सकती है जो आने वाले चुनावी जंग में विपक्षी कडबंधन इंडिया के लिए अच्छी खबर मानी जा सकती है